नमस्कार मैं हूँ प्रवीन और आप देख रहे हैं नेवसक्लिक का डेली राउंड अप शो आगे नज़र डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर हमारी पहली ख़बर है यूगपी से जहाँ पर किसानों की पांस इनकी पदियात्रा शुरू हमारी दूसरी ख़बर में हम बात करेंगे पंजाब की जहाँ पर सफाई कर्मियों का आंदोलन 33 दिन भी जारी फूका सरकार का पुतला कुम्ब मेला के दौरान हुई टेस्टिंग में एक लाग से जादा रिपोर्ट फरजी तोक्यो अलम्पिक क्या भारत के खिलाडी तयार है और आखिरे में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की जहाँ पर देश में आक्टिव मामलों की संक्या घट कर दो दस्पिलों नौदो फीसदी हुई किसान आंदोलन को आज 200 दिन पूरे हो गए चब इस नौबर को शुरू हुए इस आंदोलन के बात से अब तक किसान दिल्ली की सिमाओ पर डटे हो गए हैं इसी सिलसिले में आंदोलन को तेश करने की नियत से उतरपदेश के किसानों ने आज से 5 दिन की पधियात्रा शुरू करी है यह पध्यात्रा आज बुलन शहर से शुरू हो गई है और पांस दिनों तक पांस जिलों से होते हुए गाजिपूर बॉर्डर के आंदोलन में शामिल होगी इस पध्यात्रा का मकसद किसान अंदोलन को फिर से तेश करने के और सरकार को अपनी मांगे मनवाने के लिए चेताना है दो सो दिन पूरे होने पर नियूस क्लिक ने किसान नेताओं से बाचित की अकिल भारती किसान सभा के नेता पवन दुगल ने नियूसक्लिक से बाचीत में कहा कि किसानों ने इन 200 दिनों में अंदूलन की ताकत का इजहार किया है उन्होंने दिखाए कि किसान अपनी मांगों के लिए हार्ड कमकबाती ठंड और चलचलाती धूब में भी डिगे नहीं और अव्वे बादलों की गरज और मेक की बोशारों का भी सामना करने के लिए तैयार है क्योंकि यह मुद्धा उनके लिए जीवन मरण का सवाल है उन्होंने कहा सिमाव पर प्रदर्शन के 200 दिन गुजारने के बाद अब एक चीज़ सो तैय हो गई है कि किसान खाली हाथ नहीं लोटेंगे लोग तन के लिए यह कैसा बुरा दिन है कि लोग बाग अपनी वाजिब मांगों को लेकर सड़कों पर उतर पड़ते हैं और यहां था कि इन सड़कों को विवश तावस लड़ाई का मैदान बना देते हैं तब विदेश की अगर एक चुनी हुई सरकार गुंगी और बहरी बनी रहती है यूनिसिपल मुलाजिम एक्षिन कमिटी एवं सफाई सेवक यूनियन पंजाब के आहवान पर सफाई सेवक यूनियन की हरताल 33 दिन भी जारी रही सफाई कर्मियों ने पजाब सरकार का पुतला फूक कर जम कर नारे बाजी की इस मौके पर सफाई सेवक यूनियन के अध्यक्ष सत्पाल चावरिया वर सिवरिश कर्मचारी यूनियन के अध्यक्ष सत्पाल अंजान ने कहा कि सरकार द्वारा अभे तक उनकी मांगों पर कोई ध्यान नहीं दिया रहा सफाई कर्मचारी सिवरिश कर्मचारी वर म्यूनिस्पल कर्मी इस करोना काल में अपनी जान जोखिम में डाल कर अपनी ड्यूटी को तंद ही से निभाते रहे हैं तता कच्चे कर्मचारीों को काम करते 15 से 20 वर्ष हो गए हैं इस महेंगाई में अपने पैवार का गुजारा बहुत कम वेतन में करने को मजबूर है इसलिए सरकार इन कर्मचारीों को बीना शर्त पक्का करें उन्होंने कहा कि एक जन्वरी 2004 के बाद भरती हुए कर्मचारीों की पुरानी पेंचन स्कीम लागू करनी चाहिए क्योंकि कर्मचारी 35 से 40 वर्ष तर नौकरी करते हैं तता पेंचन ही उनका एक मात्र सहारा होता है इसलिए पुरानी पेंशन स्कीम बहाल होनी चाहिए, छटे पे कमिशन को लागू करना चाहिए डिये की किष्टों को तूरन जारी करना आधी मांगों को कॉंगरिस पार्टी ने सत्ता में आने से पहले अपने चुनाओ घोशना पत्र में शामिल किया था लेकिन पंजाब सरकार ने साड़े चार वर्ष बीच जाने के बावजूद भी अब तक कोई ध्यान नहीं दिया उन्होंने कहा कि जब तक मिनिस्पल कर्मचारियों की मांगे पूरी नहीं होती तब तर संगर्श जारी रहेगा अप्रैल में कोरोना वाइरस की दूसरी लहर के दौरान हुए कुम्ब मेला में सबसे बड़ा कोई टेस्टिंग घोडाला होने की बात सामने आई है तदसल जास से पता चलता है कि कुम्ब मेला के दौरान जो टेस्टिंग हुई उन में से करीब एक लाग टेस्टिंग फरजी गए यह जाज तब हुई जब उत्राकंड हाई कोट ने एक दिन पहले कहा था कि उन्हें लगता है कि कुम्ब के दौरान चार लाग से ज़्यादा टेस्ट फरजी हुए है जिनमें एंटिजन टेस्ट ज़्यादा शामिल थे एक दिन पहले ही जो हाल बिहार का सामने आया था ठीक उसी पैटरन के साथ कुम्ब में हुई टेस्टिंग को फरजी बनाया गया जाज में बताया गया है कि ऐसा करने से 20 से ज़्यादा प्राइवेट टेस्टिंग लैक शामिल है अब उन लैब की जाच हो रही है फरजी टेस्ट रिपोर्ट आई कैसे आपको बता दे कि राजस्तान हरियाना पंजाब से लोगों ने बताया है कि उनकी फोन में आर्टी पीसिया टेस्ट की निगेटिव या पॉजिटिव रिपोर्ट का मैसेज आया जबकि उन्होंने टेस्ट करवाया भी नहीं था प्राइविट लैब वालों ने टेस्टिंग किट के नंबर भी फरजी इस्तमाल किये और कहीं कहीं तो ऐसा हुआ कि टेस्टिंग किट की संख्या ज़ादा टेस्ट की संख्या दर्श की गई आपको बता दे कि जब उत्रखंड में जारी कुम्ब मेला की आलोचना हो रही थी तो इसे हिंदू आस्ता से जोड़ कर देखा जा रहा था जानकारी ने तब भी आगा किया था कि इसकी वज़ा से उत्रखंड में सबसे बड़ा कोविड विसफोर्ट का खत्रा होगा और ऐसा हुआ भी उत्रखंड के गाउं तक कुरोना पहुच चुका है उसी दोरान जहां बाकी जिलो का पॉजिटिव रेट 10% से उपर था वहीं फर्जी टेस्टिंग के माध्यम से हरीदवार का टेस्टिंग रेट 2% कर दिया गया था लगबग एक साल विलंबित टोक्यो 2020 ओलंपिक खेल अब जुलाई 23 से अगस्त आठ के बीश खेले जाएंगे इन खेलों में लगबग 206 देशों के 11,000 से अधिक खिलाडी शामिल होंगे जिनमें 100 के आसपास भारती खिलाडी भी है और जानकारी के ने सुनते हैं सिदान्त आहने को आज की इस डेली राउंड आप में हमें शामिल करने के लिए आपका शुक्रिया बिल्कुल ठीक आपने बताया कि 11,000 से जादा खिलाडी टोक्यो 2020 ओलिम्पिक्स के लिए फाइनली शामिल मिलने वाले हैं जाने वाले हैं टोक्यो जहां एक साल के विलम के बाद ये गेम्स ओलिम्पिक गेम्स जो शायद विश्व में सबसे बड़ा मल्टी डिसिप्लिनरी स्पोर्टिंग इवेंट है वो रखा जाएगा अब ये इस कॉंटेक्स में हो रहा है ओविसली कोविट 19 महामारी पैंडेमिक के दौर में ये टॉर्नमेंट ये इवेंट खिला जा रहा है और जो कि हमें मालूम पड़ा है कि वो ये है कि सर्वेज के मुताबिक जपाइन में जो की होस्ट है जो मेजबान है इन खेलों का वहां पे काफी पॉपिलर ओपोजिशन है ओलिम्पिक्स के खिलाफ कि बाहर से इतने सारे लोग आएंगे 11,000 से अधिक खिलाडी ओविसली 6,000 से ऊपर पत्रकार आएंगे अलग-अलग देशों से काफ काफी पॉप्लिक फंडिंग जो है इस इवेंट के इन उलिंपिक गेम्स की तैयारी में जा चुके हैं जिसके खिलाफ काफी विरोध रहा है जपाइन में और यह डिसकॉशन चल रहा है कि इन फ्यूचर कि इन इवेंट्स का इस पैमाने पे जो इवेंट्स करे जाते हैं उ इस कॉंटेक्स में हम थोड़ा बात कर रहें और यह काफी पेशीदा मामला है तो इस पे संशित में बात करना थोड़ा मुश्किल है नो डाउट निजिक स्पोर्ट और निजिक पे हम विस्तार से इस बारे में बात करें लेकिन आज का स्प्रिसिविक टॉपिक जो है वह कि भारत के खिलाड़ी सौ से उपर जो खिलाड़ी भारती जिनकी आशाएं है उलिम्पिक्स में भाग लेने की उनकी तयारियां कैसी चल रही है नाव एक वाइडर कॉंटेक्स में अगर हम देखें तो जो की भारत की तरह जो जो देश हैं जहां एक तो जो जो डिवेलपि पढ़ा है असर पढ़ा है इवन इन हमारा जो कभरेज है इन इवेंट्स का इन आथलीट का उस पर भी फर्क पढ़ा है विकोज हम स्पेशल प्रोडोकॉल के तहत काम कर रहे हैं जबकि जहां की काफी सारे ये आथलीट्स आइसोलेशन में हैं अलग-अलग सेंटर में अप उस विशे में आज इंडियन एक्सप्रेस के निहाल कोशी जर्नलिस्ट हैं पत्रकार हैं उन्होंने एक आर्टिकल पब्रिश किया है जो कि इंडियन एथलेटिक्स में एक मेडल होप काफी अरसे बाद अगर आप मिल्खा संग पीटी उशा को इस से कॉन्वसेशन से निका में उनकी तैयारी के बारे में उनकी कोच वे होन ने बात की है इंडियन एक्सप्रेस से और वो कह रहे हैं कि चाहे खुराक हो या कॉम्पेटिशन हो या इंजरी से डील करने का हो यह सब काफी मतलब डिफिकल्ट रहा है इस दौर में और इसके कारण जो प्रदर्शन रहे है और जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है जो सरकार चलाती है उनके बीच थोड़ा भी क्लारिटी और अजेंडा का फर्क रहा है जैसे ही सबसे बड़ी कहानिया हमको सुनने को मिली है पिछले कुछ सब्ताव में इंडियन ओलिम्पिक एथलीट्स के कांटेक्स्ट में वह रह मामला है दूसरा है सायना नेवाल बैडमिंटन सूकर स्टार और भारत की एक काफी लोग प्रिय खिलाडी है जो ऑल्सों ओलिम्पिक मेडलिस रह चुकी है वह क्वालिफाय नहीं कर रही है इस बार ओलिम्पिक के लिए तो उनका शायद करियर इसी के साथ उसका आंथ हो ज कैसे इस दौर से भारतिय खेल और खिलाडी निकल पाएंगे और इस कॉंटेक्स में क्या माइने रखता है यह सब कहानिया की हाली में हम स्वामे संबे को गला कि लीनिंग जो एक चाइनीज ओन कमपनी है जो स्पॉंसर करती थी भारतिय जो ओलिम्पिक टीम का जो किट है उ उनको सपोर्ट करने का वो अब पॉब्लिक फंड यानि कि स्पोर्ट मिनिस्ट्री को मोस्ट लाइकली पैसे इखटे करने पड़ेंगे इस कॉस्ट को कवर करने के लिए तो क्या इस महामारी के दौर में जहां पे सरकार के पास बहुत प्रायोरिटीज है अलग तो क्या इस इस कॉंटेक्स में यह जो नैशनलिस्ट पॉलिटिक्स के बेसिस पे हम डिसिजन ले रहे हैं कि इस कंपणी से स्पांसर्शिप लेना चाहिए इससे नहीं लेना चाहिए क्या यह माइनी रखता है क्या यह रखता है तो इन सब बातों पे हम विस्तार से मतलब काफी डीटे और आखिर में किंद्री स्वास्त मंत्रारे दौरा आज बुद्वार यानी 16 जन्वरी को जारी आकड़ों करने साथ देश में पिसले 24 घंटों में कोरोना के 62,214 नए मामले दर्श किये गया है इसके अलावा करोना से एक दिन में 2540 मरीजों की मौत दर्श की गई है साथ 20 देश बर में करोना से पिरित 1,7,666 मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में 47,946 मामले कम हुए देश में करोना के मामलों की संक्या बढ़कर 2,92,82 हो गई है जिन में से अब तक 3,89,011 लोगों की मौत हो चुकी है देश में करोना से पिरित 95,079 फीस दी यानि 2,83,80,460 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में अक्टिव मामलों की संक्या घट कर 2,10,92 फीस दी यानि 8,65,432 हो गई है स्वास्त मंत्राले की तरह जानकारी के अनुसार देश में करोना वैक्सीन की 25,05,582 दी जा जोकी है जिन में से 32,36,133 वैक्सीन की दोस पिसले 24 घंटों में दी गई है आज के डेली राउंड अप में बस इतना ही इन खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए हमारे वेबसाइट नियूसक्लिक.न पर जाए हमारे यूटिब चानल को सब्सक्राइब करे साथी देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिस वेबसाइट भी जरूर देखे फेस्बूक, ट्विटर और इंस्टाग्राम में हमें फॉलो करे नियूसक्लिक देखने के लिए शुक्रिया